परती महगाई और बेरोजगारी देश में सबसे बड़ा चिंता का विशह है जिस पर कोई सरकार बात नहीं कर रही है लेकिन चुनाव नजदीक आते ही बेरोजगारों को रोजगार देने का जुन-जुना थमाने का काम हर सरकार के द्वारा किया जाता है और 2023 के चुनाव को देखते हुए एक बार फिर बेरोजगारों को नेजी कंपनियों के स्टॉल लगवा कर नौकरी देने का जुन-जुना थमाया जा रहा है दरसल एलन टी कंपनी के द्वारा रीवा में रोजगार मेरा लगाया गया है जहां लगवक तीन से अधिक बेरोजगार युवक यु कि वंपर भरती की जा रही है आये आयोजित शिविर की कुछ दिखाते हैं जलकिया जहां बेरोजगारों की भीड उमड़ी और सुनाते हैं आयोजगों के साथ चात्रों को उनका क्या कहना है हाँ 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 इस पॉटो में ही निविदाने सब्सक्राइब करेंड तैन लुटशनातर अन जोलागे वाले हैं बात बार में आप जने दिखाते हैं तो उनक्रिव साटेस दुखं अनक्रिशन आ या करेंट हम आ दोटाराइब को प्सक्त आर्य ऑनारी अगत अपनी महनों के लिए में यह कहना चाहती हूं कि बेशक यह प्रोग्राम आपके लिए नहीं था पर आपके किसी कारण से बुलाया गया है जसा कि एडीजी सर के बारे में बता दिया है कि सर का बिल्कुल अलग नेचर है उनका सामाज़िक कारियों में बहुत जादा रुच्छी रहती है उनकी तो हमारे चेतर के जो भोरोजगार यूगां है उनके लिए उन्होंने एलेंडी कमपनी के मादिन से बात की थी साथी साथ आप चो बहने हैं जिनकों भी रोजगार उपकी इच्छा है जो चाहती है कि मातमने भर बने उनके लिए भी सरने कुछ न कुछ अवश्य सोच रखता है और उस सोच को सार्यानविक करने के लिए हमें सार प्रतम आपके इंटरस्ट की जानकारी चाहिए आप किस प्रकार के कारियों को कड़ने में रुची रखेंगी या आपको ये कारे करने में दक्ष है तो उसकी बिजानकारी हम आप से लेंगे तो आप सारी बहने एक लाइन में आके और ये सीमा मैडम बैठी हुए प्रिजिन सीमें से